भगवान शिव के प्रिय सावन महीने के पहले सोमवार को हमने आपको बाबा महाकाल ज्योतिर्लिंग के बारे में बताया था। आज सावन के दूसरे सोमवार को हम आपको एक और ज्योतिर्लिंग बाबा सोमनाथ के बारे में बताते हैं। गुजरात के वेरावल में स्थित सोमनाथ मंदिर का निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने किया था। ऋग्वेद, स्कंद पुराण और महाभारत में भी इस मंदिर की महिमा का बखान है। सोम भगवान का स्थान यानी सोमनाथ मंदिर, जहां आकर भगवान के साक्षात दर्शन की अनुभूति होती है। इसे हिंदू धर्म के उत्थान पतन के इतिहास का प्रतीक भी माना जाता है। इस मंदिर के अंदर मां पार्वती, भगवान गणेश और नंदी की मूर्तियों के साथ-साथ एक सुंदर शिवलिंग भी है। कहते हैं कि राजा दक्ष के अभिशाप से मुक्त होकर चंद्रदेव ने भगवान शिव से माता पार्वती के साथ गुजरात के इस स्थान पर निवास करने की आराधना की थी। भगवान शिव ने अपने प्रिय भक्त चंद्रदेव की आराधना को स्वीकार कर लिया था और वे ज्योतिर्लिंग के रूप में माता पार्वती के साथ वहां रहने लगे थे। इसके बाद पावन प्रभास क्षेत्र में चंद्रदेव यानी कि सोमराज ने यहाँ भगवान शिव के इस भव्य सोमनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। इसकी महिमा और प्रसिद्धि पूरे विश्व में फैली हुई है। ऐसी मान्यता भी है कि भगवान शिव के इस प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग के दर्शन मात्र से ही भक्तों के सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं और सोमनाथ भगवान की पूजा आराधना से भक्तों के क्षय अथवा कोढ़ जैसे रोग भी ठीक हो जाते हैं। आपको बता दें कि गुजरात का सोमनाथ मंदिर अहमदाबाद से करीब 400 किलोमीटर दूर समंदर के किनारे स्थित है। कहा जाता है कि सोमनाथ मंदिर का निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने किया था। इस मंदिर पर कई हमले किए गए, कई बार मंदिर को ध्वस्त करने की कोशिश भी की गई, मंदिर से खजाना भी लूटा गया, लेकिन आक्रमणकारी आस्था के स्तंभ को नहीं तोड़ पाए। वे इस मंदिर से जुड़ी भक्तों की श्रद्धा को खंडित नहीं कर पाए। सोमनाथ मंदिर अपनी शिल्पकला और गौरवशाली इतिहास के लिए प्रसिद्ध है। मंदिर के शिखर पर सुंदर नक्काशी की गई है। सोमनाथ मंदिर में बाबा सोमनाथ के दर्शन करके भक्त अपने सभी मनोरथ पूर्ण करते हैं। जय बाबा सोमनाथ।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।